नमस्कार दोस्तों वेल्कम बैक तो मैं चैनल दिस इस यर फ्रेंड आमित आज मैं आपको नभी मुंबई इंटरनेशनल एरपोर्ट दिखाने बाला हूं और शेयर करूंगा यहां की काफी सारी डीटेल्स दोस्तों काफी दिनों के बाद में इस चैनल पर ये वीडियो अपलोड कर रहा हूं लेकिन मैं आगे आपको रेगुलर अपडेट देता रहू होंगा आये चलते हैं नभी मुंबई इंटरनेशनल एरपोर्ट की तरफ कर दे के में दोगेंगेफ कर दो यह जो टोटल एरिया है वो 2260 हेक्टर्स का है और जो एक्चुल एरपोर्ट बनाया जाएगा वो 1160 हेक्टर्स के एरिया में बनाया जाएगा और इस प्रोजेक्ट की टोटल कीमत जो है वो 16700 क्रोड बताई जा रही है नवी मुंबई इंटरनेशनल एरपोर्ट को बनाने का काम अडानी ग्रूप कर रही है और इस एरपोर्ट का प्रपोस्ट डिजाइन 11 जून 2021 में दिया गया था 2024 तक फर्स्ट फेस को कंप्लीट करने की डेडलाइन है इस एरपोर्ट का नाम 16 जूलाई 2022 को महरास्टरा चीफ मिनेस्टर दुआरा क्लियर कर दिया गया था और इस एरपोर्ट का नाम डीबी पार्टिल इंटरनेशनल एरपोर्ट का गया है क्त अ कर दिया गया था वे तर दिया ंड़ है अधानी ग्रूप ने दोहजार एकिस में नवी मुमे इंटरनेशनल एरपोर्ट के स्टेक्स करी दे थे जून दोहजार बाइस सीडको ने दोहजार आठ सो साट एकर्स ओफ लैंड हैंड ओवर किया है अधानी ग्रूप को कंस्रक्शन वक्ट चालू करने के लिए अधानी ग्रूप ने अल्रेडी यहां कंस्रक्शन वक्ट चालू कर दिया है और टर्मिनल और रन्वे का काम स्टार्ट कर दिया है और अब यह देखना है क्या डेडलाइन तक यह काम खत्म कर पाएंगे दोस्तों मुझे तो यहां काम बहुत ही स्पीड में होता हुआ दिखाई दे रहा है आज से छे माने पहले यहां इतना कुछ काम नहीं हुआ था और अब यहां पूरी पिक्चर ही बिदल गई है शायद आप कैमरे में ठीक से देख पा रहे हो बट मैंने यहां बहुत चेंजिस देखे हैं इन्वेस्टमेंट परपस के लिए यहां के जो आजू-बाजू के एरियास हैं वो भी काफी डिमांडिंग है जैसे कि उल्वे द्रोनागिरी करंजाडे पनवेल यह सब एरिया काफी जल्दी ग्रोग करने वाले हैं तो आप अगर इन्वेस्टमेंट के परपस से कुछ देख रहे हैं तो आप यहां ज़रूर विजिट कर सकते हैं दोस्तों आगे भी मैं आपके लिए ऐसे अपडेट्स लाता रहूंगा आप मेरी इस वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें झाले देख लिए रहे हैं झाले झाले